असलाम लेकुम विवर्स क्या हाल है आपका उमीद करती हूँ आप सब खेर खेरियत से होंगे आज हम सद्धियों की सोगात बना रहे हैं जिसका नाम है सरसों का साग और मकईब की रोटी तो सरसों का साग की रैसीपी दूँगी आज मैं आपको इसके लिए जिन चीजों की ज अप्रेद होते हैं खुले पानी में उस ठाल डालकर निकाल निकालकर मैं इसको धोया है अच्छी तरह से इसकी मटी साफ करनी है आपने और मैंने इसके लिए आदा किलो बातु लिया है अगर आप एक किलो साग बना रहे है तो उसके लिए एक बाव बाथू की रेशो इस स्विखक प्यास दिया हैं सद्धी को बारी नियुक्त निदे बाइगल नापक भी हच्ब जरूरत लेगे तो इसमें पालव बगड़ा इस्तमाल करूंगी क्योंके पालव इस्तमाल करने का अपना जोजाइका वह आपको बहुत पसंद आएगा तो आइए पकाना स्टार्ट करते हैं जी वीवर्स अब मैंने आग जला ली है और मैंने इसमें सारा बाथू और आधा साग डाल दिया है प्रेशे कुकर में और इसमें मैं आप दो ग्लास पानी शामिल करूंगी दो ग्लास पानी शामिल किया है इसको अब मैं तक तक पकाऊंगी जब यह थोड़ा नीचे चला जाए कम हो जाए बैट जाए ज़रा नीचे इसमें बाकी भी डाल देंगे और वो भी थोड़ा सा नीचे बैट जाएगा फिर इसको मैं आगे बताती हूंने क्या करना है यह दे मिर्चे और नमक आपने ध्यान से डालना है और यह बाकी का साथ भी शामिल कर दूंगी यह ज़रा जब अच्छी तरह नीचे चला जाएगा फिर हम इसे वेट दभाएंगे पानी चेक कर लेंगे अगर हमें और ज़रूरत हुई तो और डालेंगे यह बहुत जादा लग रहा है पर यह थोड़ा सा हो जाएगा पकने के बाद इसका पहलाओ बहुत जादा होता है लेकिन पक के यह चीज थोड़ी सी हो जाती है अब मैंने यह शामिल कर दिया अब मैं इसको तेज आंश्रे दुबारा से रख दूंगी और जब यह नीचे लगाना कोटमार बहुत चला है नीचे अफ़ी कम और पानी सीमें चंद नग़नोंगा psychologists कोटमा निचे और बहूझ पाने में क्योंकि दिख घंटा गाने त्रीट्ट नियुका वो सकता है नहें तो मैं इसमें एक ग्लास पानी और शामिल कर रही हूँ और इसको ला लेंगे ज़रा लाकि नीचे से लगना जाए और इसको लगवा देंगे वेट लगवाएंगे 30-45 मिनट के लिए प्रेश कुकर को मैंने एक ग्यंडे के बाद खोला है इसमें एक ग्लास पानी और गया है टोटल चार ग्लास पानी मैंने शामिल किया है और अब देखें ये बिलकुल गल चुका है इसकी शrickल ये आ गई है अभी बिलकुल गल चुका है कि अब इसको हाथ ने मेरी दिखुता लगा लेंगे या यहां स distinct हेंडी ब्लेंडर से मैं वैंड कर लोंगे तो मैं ब्लेंड करके आपको डिखाती हुँ कि मुझे कि लेंड करना है आप इसको मैंने पीस लिया है आप देख सकते हैं यह बील-खूल बारीक नहीं है और नहीं यह बहुत ज़्क ज़्छा आपकी आप आसानी है जो चीज आपके पास अवेलेबिल है आप उसके साथ इसको कर सकते हैं इसको चिना था करें अचावरिया दें आताओ बहुना हुआ ख़ूताओ थोड़ब आटा है। करेके तो तेज से यह रषैक पान्य हिलातो जाना है रही है Nochr को कि इसकी साविल जाना हुए है ताके इसकी गुट्लिया ना बने और ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और ये भुना भी हुआ है तो कच्छा पन आटे का तक्रीबन खतम है तो इस तरह से इसको मैं हिलाती रहूँगी इसका जो तड़का है वो बहुत मज़े का लगेगा उससे इसका बहुत अच्छा फ्लेवर निकलेगा अब इसको मैं थोड़ी देर आटे का कच्छा पन खतम होने तक पकाऊंगी इसमें थोड़ा सा और आटा जाएगा ये रेखें अभी बतला है थोड़ा सा इसमें आट जाएगा तकरीबन ये एक कप मैंने आटा लिया था ये जब इस तरह हम करके देखेंगे ये देखें बिल्कुल तेजी से गिर रहा है इसको थोड़ा सामने थिक करना है तक आटा जो है जितना उसमें गाड़ा होना है वह हो जाए बहुत जादा आटा बीना डल जाए बहुत जादा डलेगा तो बहुत जम्मा जम्मा भी अच्छा नहीं लगेगा और कम हो तो वह भी नहीं अच्छा लगता मैंने बड़ा करारा साग बनाया है जरा इसमें मिर्चे तेज है स्पाइसी साग है तो आप चाहें तो कम मिर्चे डालिएगा नमक भी तूटेस्ट देगा इसमें ये भी चला गया देखे पूरा चला गया ये देखें इसको मैंने काफी पकाया है ये बहुत उचला कूदा है इससे बहुत सारा कुछ गंदा किया है जब तक अच्छी तरह इसका पानी हुश्क नहीं हो जाता आपको भी इस मसले का सामना करना ही पड़ेगा तो अब ये काफी हद तक सही हो गया अब ये बिल्कुल नहीं उचल रहा इसमें से बिल्कुल चीटे नहीं निकल रहे बाइर तो ये इसकी निशानी है कि हमारा जो साग है वो फाइनल लुक में आ गय लिख सकते हैं ये किस तरह अंगा होना चाहिए कि एथिक है अभी स्ता हो गयाakis इसका मंए तड़का रेड़ी कर लेकि इसका ब्लंकुल ठीक हो गया है सक इतना ही होना चाहिए बहूं जममाऊंब भी ना हो और बहुत झाथ हो बहुत जादा पसला भी ना हो आब इसका तड इसको थोड़ा सा करूंगी फ्राइ कलर देंगे इसको गोल्डन ब्राउन वीवर्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और मुझे कमेंट्स पर बताईएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती हैं और मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है और बेल का आइकन आपने जरूर ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें तो यह देखें यह गोल्ड़न ब्राउन होने वाले हैं जब ऊइसके के आपको बुस्केर दूरे बनता है इनकी है। प्लीज एक Moo 중 वॉभन पलीज गेगा दो आपको GULDन मेरे पास अद्रक कुटीवी हरी मिर्चे हैं और अद्रक है दो टेबल स्कून भरके अद्रक है और देड़ तेबल स्कून है हरी मिर्च का हरी मिर्च आप अपनी मर्जी के हिसाब से लेंगे ठीक है तो इसको हमने बहुत जादा फ्राइ नहीं करना बस इसको थोड़ा सा फ्राइ करना है कि अद्रक और हरी मिर्च का कच्छा पन जरा दूर हो जाए बहुत ज़्यादा नहीं पकाना इसको जरा खुश्बू आ जाए अभी मैं इसके साथ रोटिया नहीं बना रही हूं मकई की अगर वो मैं बनाती तो बहुत लंबी वीडियो हो जाती और आपको सब चीजे बताना भी जरूरी होता है उसकी वीडियो में अलएदा से बना के डाल दूँगी अगर आपको मकई की रोटियों की रेसिपी चाहि तो उसका मैं लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में तो आप ले लीजिएगा वैसे तो तड़का डाला जाता है खाने के अंदर लेकिन तड़के में इसमें साख डालेंगे हम इसलिए मैंने ये कडाही ली थी तो देख लिजिएगा अगर आपने कठा तड़का लगाना है पूरा तो आप इकठा लगा दीजिएगा वरना जितना आपको जुरूरत हो आप उतने साख को तड़का लगा सकते हैं तो ये हो गया है अब मैं इसमें साख शामिल कर दूँगी अगर आपको इतनी चीजों ही जुरूरत पड़ेगी अगर आदे को लगाना है तो हाफ कर लीजिएगा कॉंटिटी तो इसको अब मैं थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी पाकी का साख भी डाल देते हैं सारा साख मैंने शामिल कर दिया है साख को फिर गुसा आ गया है साख टड़के के बाद फिर उछलना पूदना शुरू हो गया है तो इसको थोड़ी सी देर और पकाऊंगी ताके तड़के का फ्लेवर इसमें इसकी तरह से रच बख जाए तो यह देखें चूला ओन है और इसको मैं कवर कर दूँगी थोड़ी देर के लिए यह देखें हो गया है साग रेड़ी इसको मैंने तकरीबन दस मिनट के लिए हलकी आंच पर रखा है और दम पे और अब यह रेड़ी है खाने के लिए बहुत मज़े का बना है और अब मुझे इजाज़त दीजिए दूआओं में याद रखिएगा अला हाफिज